अगर आप अपने देश के लेजेंड्स को, मुझे लगता है कि इस दुनिया में बैट्समैन जितने मर्जी रन बना लें, जितने मर्जी सौ बना लें, जितने मर्जी जितने मर्जी हज़ार रन बना लें, हिंदुस्तान की हिस्ट्री में अब तक और आने वाले भी कितने सालों तक अगर कोई मैच विनर हुआ है, सबसे बड़ा मैच विनर तो वो anil kumble. अगर आप अपने लेजेंड्स को इस तरीके से ट्रीट करोगे तो आप I think इससे बड़ा डिसग्रेस इंडियन cricket के लिए, इससे बड़ा डिसग्रेसफुल इवेंट इंडियन cricket में कभी भी नहीं था कि अगर आप anil kumble जैसे स्टेचर के आदमी को, जिस तरीके के वो इंसान है, जिस तरीके के वो सेल्फलेस ह्यूमन बीइंग हैं, जिस तरीके से वो ऑनेस्टी से अपनी क्रिकेट खेले हैं और जितने उन्होंने मैचेस जिताए हैं, उस टाइम पे आप मिट्टियाँ, आप रैंक टर्नर्स नहीं बनाते थे, जिस तरीके का उनका रिकॉर्ड है, अगर आप उनको इस तरीके से ट्रीट कर सक-, करते हो तो प्रॉब्ली I think BCCI इस, I think मेरे को लगता है कि ये बीसीसीआई की हार थी। बीसीसीआई को इसमें खुश नहीं होना चाहिए था, जो ऑफिशियल्स हैं उनको खुश नहीं होना चाहिए था। प्रॉब्ली उनकी सबसे बड़ी हार अगर आज तक की हिस्ट्री में इंडियन cricket की कुछ है तो वो anil kumble को जिस तरीके से उन्होंने ट्रीट किया।
तो इतना ज़्यादा कप्तान को पावर देना, जैसे विराट को, मतलब ये किसी से छिपी नहीं है, ये सबको पता है कि virat kohli नहीं चाहते थे और उनके Ravi Shastri, इतना ज़्यादा, आप भी कोलकाता के के आर की कप्तानी आपने की आईपीएल की टीम में, इतना ज़्यादा एक कप्तान को इतनी पावर देना कितना ठीक रहता है?
I think इतनी ज़्यादा पावर किसी को भी देना मुझे, मेरे हिसाब से ठीक नहीं रहता, because ultimately team sport में आप सबके साथ मिल के चलते हो, ठीक है, आप सबके साथ मिल के चलते हो, आपका एक विजन होता है। आप सब, मैंने भी के के आर की सात साल कप्तानी करी है, ऑब्वियसली कई बार मैंने भी डिसीजन दिए कि इसको कोच बनना चाहिए, इसको कोच नहीं बनना चाहिए, लेकिन एक तरीका होता है, एक वैलिड रीज़न होता है कि किस रीज़न से आप उसको कोच नहीं चाहते, क्या आप सेम विजन पे नहीं हो, क्या आपके, क्या आपको लगता है कि वो ऑनेस्ट नहीं है, क्या आपको लगता है वो हार्ड वर्किंग नहीं है, एक वैलिड रीज़न होता है। अगर आप आपके भी जॉब में कभी किसी को सैक करते हो तो एक वैलिड रीज़न के साथ सैक करते हो, इसलिए नहीं क्योंकि मैं आप, मेरे को आप पसंद नहीं हो या आपको मैं पसंद नहीं हूँ। अल्टीमेटली कोई भी दुनिया में ऐसी चीज़ नहीं है जो ठीक नहीं हो सकती। अगर आपके डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन थे तो डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन तो घर में भी होते हैं, आप घर वालों को तो नहीं सैक करते या छोड़ते, तो डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन को आप सॉर्ट आउट करिए, because ultimately Indian cricket के लिए anil kumble बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे इंडियन cricket के लिए, because जो उनका विजन था जब वो खेलते भी थे, उनका अल्टीमेट विजन था कि इंडिया इंडिया से बाहर किस तरीके से करता है, परफॉर्म करता है, वो उनका अल्टीमेट विजन था। आप अभी इंडिया से बाहर कुछ भी नहीं जीते हो, आप इंग्लैंड में हारे, आप साउथ अफ्रीका में हारे, इंडिया में इंडिया हमेशा ही स्ट्रॉन्ग थी। तो anil kumble जैसे इंसान का जो विजन था, I think, uh, मुझे लगता है कि इंडियन cricket जिस तरीके से उनको यूज़ कर सकती थी उस तरीके से उनको नहीं किया।
तो ऐसे में क्या आपको हंसी आती है या अजीब सा लगता है? कई क्रिकेटर से पूछा कि जब ये क्लेम किया जाता है कि ये टीम जो करंट टीम है बेस्ट ओवरसीज टीम पंद्रह सालों में, Ravi Shastri ने क्लेम किया था,
हंसी से ज़्यादा कुछ भी नहीं आता, because I am sure कि Ravi Shastri को या तो रिकॉर्ड्स नहीं पता या वो पुरानी सीरीज़ नहीं उन्होंने देखी, because हाँ, हाँ कई बार ऐसा लगता है क्योंकि आप जब खुद कुछ नहीं जीते होते तो आपको ये लगता है कि जिस टीम के आप कोच बने वही सबसे अच्छी टीम है, बिकॉज़ आप खुद तो कुछ किया, एक शायद वहाँ पर ऑडी जो वो जीते थे, वो वर्ल्ड सीरीज़ वो जीते थे, वही जीते थे।
वो कमेंटेटर रहे हैं।
उसके अलावा तो मुझे नहीं याद कि रवि शास्त्री इंडिया से बाहर कुछ भी जीते हैं, बिकॉज़ इंडिया से बाहर ना आप न्यूजीलैंड में जब हम जीते लास्ट टाइम तो आप चालीस साल बाद जीते थे। I am sure कि चालीस साल पहले तो रवि शास्त्री इंडिया के लिए नहीं खेल रहे होंगे, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में आप पहली बार एक सी बी सीरीज़ जीते हो, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में आप कभी टेस्ट सीरीज़ नहीं जीते। आप इंग्लैंड में राहुल द्रविड़ के अंडर आपने ड्रॉ करी थी और जीती थी, सॉरी सॉरी मैं उसका पार्ट था, जीती थी।
जीती थी 2007।
उससे पहले मुझे नहीं पता रवि शास्त्री कभी पार्ट रहे हैं उस टीम का कि जिसमें वो जीते। तो जब आप खुद कभी नहीं जीतते तब आप ऐसी स्टेटमेंट्स देते हो, और जब आप ऐसी स्टेटमेंट्स देते हो तो आप ये कोशिश करते हो दुनिया को दिखाने की कि यार बाकी सबको आप डिग्रेड करते हो। तो ऐसी स्टेटमेंट्स ना, स्पेशली जब इंडियन टीम के आप कोच होते हो तो ये ऐसी स्टेटमेंट्स देनी नहीं बनती जब आप फोर वन हार के आए हो इंग्लैंड से। अगर आप फोर वन जीत के आते ना तब भी आपको हम्बल रहना चाहिए, और तब भी आपको ये नहीं कहना चाहिए, तब भी आपको ये कहना चाहिए कि this is a work still in progress, आप और बेटर करना चाहते हो, आप और बेटर इस टीम को बनाना चाहते हो। चार एक हारने के बाद आप अगर ऐसी स्टेटमेंट दोगे तो लोग सिर्फ हंसेंगे ही आपके ऊपर, सीरियसली तो आपको कोई भी नहीं लेगा।
गौतम, आप भी इस स्टेज से गुजरे होंगे, I am sure उतने दिन आपने क्रिकेट खेला जब कप्तान या मैनेजमेंट या कोच आपको बैक नहीं करता है, जो स्टेज कई बार लोगों को लगता है कि भाई प्लेयर शायद उतना बड़ा हो जाता है। जैसे आप टेस्ट टीम की मैं बात कर रहा हूँ, अजिंक्य रहाणे का आप उदाहरण देख लीजिए, या फिर चेतेश्वर पुजारा का उदाहरण, या फिर आर आर अश्विन का भी देख लीजिए कुछ हद तक, या रविंद्र जडेजा का। आपके जो चार पांच कोर प्लेयर जो एक दो साल पहले तक आपके सबसे तगड़े प्लेयर माने जाए इंडिया में या ओवरसीज़, सडनली आपको लगता है कि एक के बाद एक ये खिलाड़ी धीरे धीरे अपनी पोजीशन को लेकर इनसिक्योर हुआ और उनका गेम बदला। पुजारा ने तो कुछ हद तक रिकवर कर लिया। ये कितना इंपॉर्टेंट होता है, आप, आप अपने करियर के एक्सपीरियंस से बताएं इन खिलाड़ियों के कॉन्टेक्स्ट में।
देखिए, आई थिंक इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सिक्योरिटी, बिकॉज आपको पता है स्पेशली जिस तरीके का पैशन इस देश में क्रिकेट को लेके है कि आपको पता है आप हमेशा आपके पीछे दस या पंद्रह या प्रॉब्ली पचास खिलाड़ी लगे हैं जो आपकी पोजीशन ले सकते हैं और कभी ना कभी लेंगे भी जब आप परफॉर्म नहीं करेंगे। तो जब आप इंडिया के लिए खेल रहे होते हो तो सबसे ज़्यादा चीज़ आप किसी को टेक्निकली इतना ज़्यादा अच्छा नहीं कर सकते, क्योंकि जब आप इंडिया के लिए खेलने जाते हो तो आप एक फिनिश प्रोडक्ट होके जाते हो। मैं इस चीज़ में भी बिलीव नहीं करता कि जी एक यंगस्टर गया है वो सीखेगा, सीखना होता है वो रणजी ट्रॉफी में सीखना होता है। जब आप इंडिया के लिए खेलते हो वो होता है टाइम डिलीवर करने का, परफॉर्म करने का, टीम को जिताने का। सीखना India A, Ranji trophy, domestic cricket में होता है, वहाँ फिनिश प्रोडक्ट जाता है। जब आप फिनिश प्रोडक्ट जाते हो तो आप सिर्फ एक ही चीज़ उनको दे सकते हो, वो है सिक्योरिटी। अगर आप सिक्योरिटी नहीं दोगे तो जब इंसान अपनी जगह के लिए खेलता है तो वो आप उसका बेस्ट नहीं ले सकते। और वो कभी ये नहीं सोचता कि मैं टीम को जिताऊँ, वो ये सोचता है मैं अपनी पोजीशन कैसे टीम में रख सकूँ या मैं अपनी पोजीशन टीम में कैसे बरकरार कर सकूँ। जब वो ये सोच के खेलता है तो वो हमेशा रिस्ट्रिक्ट होके खेलेगा, हमेशा एक शेल में रह के खेलेगा और वो किसी भी टीम के लिए अच्छा नहीं है। सिक्योरिटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सिक्योरिटी ठीक तरीके की। मैं ये नहीं कहता किसी को पचास चांसेस दे दो, लेकिन आप किसी को कम से कम एक या दो सीरीज़ दो, उसके बाद जज करो।
आप किसी को एक या दो मैच के बाद नहीं जज करो। इनफैक्ट अगर जैसे आपने बोला, अगर लड़के इनसिक्योर हैं तभी आपकी परफॉर्मेंस ऐसा शो भी कर रही है जब आप ओवरसीज़ जाते हैं।